मेरे प्यारे बच्चों, मैं आपकी हिंदी अध्यापिका Dr. Baby Sharma आज आपके लिए लिंग, जिसे हम अंग्रेजी में जेंडर कहते हैं, लेकर आई हूँ। अगर आपको मेरा वीडियो अच्छा लगे तो मेरे चैनल Dr. Baby Sharma को ज़्यादा से ज़्यादा सब्सक्राइब करें, वीडियो को लाइक करें और शेयर करें। लिंग, लिंग की परिभाषा क्या होती है? संज्ञा शब्द के जिस रूप से उसके पुरुष जाति या स्त्री जाति के होने का पता चले उसे लिंग कहते हैं। अर्थात जिससे हमें पता चले कि ये पुरुष जाति है, पुरुष है या फिर स्त्री है, जिससे संज्ञा से इस बात का पता चलता है उसे हम लिंग कहते हैं। जैसे एक पिक्चर है आपके सामने, यह लड़का, जैसे यह लड़का है और इसका स्त्रीलिंग होगा लड़की। और हमारे पास अगली पिक्चर किसकी है? ये देखो बच्चों, हमारे पास अगली पिक्चर है मोर और इसका स्त्रीलिंग क्या होगा? मोरनी। और ये है हमारे पास मुर्गा और इसका स्त्रीलिंग क्या होगा? मुर्गी। और ये देखिए हमारे पास अगली पिक्चर है बैल और इसका स्त्रीलिंग शब्द है गाय। और ये है हमारे पास भाई। और बोलो बच्चों, भाई का स्त्रीलिंग क्या होता है? बहन। और अब जो आपके सिलेबस में इस बार के पुल्लिंग और स्त्रीलिंग शब्द हैं, हम वो पुल्लिंग और स्त्रीलिंग शब्द आप मेरे साथ एक बार रिवाइज करेंगे। दादा, दादा का स्त्रीलिंग शब्द है दादी। दूसरा है हमारे पास नाना, स्त्रीलिंग शब्द है नानी। तीसरा है बेटा, इसका सही स्त्रीलिंग शब्द है बेटी। आगे है शेर, शेरनी, चाचा, चाची। तो बच्चों आप मेरे साथ रिपीट करेंगे। भाई, भाई का स्त्रीलिंग शब्द है बहन, पिता, माता, चूहा, चूहिया, बाघ, बाघिन, सेठ, सेठानी, लेखक, लेखिका, बैल, गाय, माली, मालिन, लड़का, लड़की, मामा, मामी। और ये पंद्रह शब्द है जो आपके इस बार के सिलेबस में है और आपको ये बहुत अच्छी तरह से पढ़ने हैं और याद करने हैं। धन्यवाद।